हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? सो, आपका स्वागत है हमारे Monu Tutorials Academy में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं अपना एक चैप्टर FNAC, ठीक है। हमारा ये बहुत ही बेसिक सा टॉपिक है FNAC, fine needle aspiration cytology, जो बेसिकली हम लैब के अंदर परफॉर्म करते हैं, ठीक है। सो, इसके अंदर हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, जो fine needle aspiration cytology है इसके अंदर हम क्या करते हैं, जो फाइन नीडल होती है उसको हम एस्पिरेट करते हैं। किसके अंदर, जो गॉट बन जाता है या फिर कोई मसल लेसन बन जाता है, मस्कुलर लेसन बन जाता है, वहाँ पर क्या करते हैं हम इंजेक्ट करते हैं और उसमें से लिक्विड फॉर्म निकालते हैं और उसकी स्लाइड प्रिपेयर करते हैं। That is called study of cells, that is called cytology, ठीक है फ्रेंड्स। जब सेल्स की स्टडी करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, साइटोलॉजी कहते हैं। तो बेसिकली हमारे FNAC में क्या क्या होगा, एडवांटेज होंगे, डिसएडवांटेज होंगे, उसको कैसे कैसे प्रोसीड करते हैं। FNAC में बेसिकली हम देखते क्या है, स्लाइडिंग कैसे होती है, वो सब आपको इसके अंदर बताया जाएगा। तो FNAC चैप्टर को बहुत ही ध्यान से, बहुत ही अच्छे से सुनिएगा और ये आपको क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल डाउट क्लियर हो जाएंगे। FNAC आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, आप एग्जाम में जाके पूरे हंड्रेड परसेंट लेकर आएंगे, ठीक है। So fine needle aspiration cytology, आप इसका फुल फॉर्म याद कर लीजिए। And then FNAC is a diagnosis procedure used to investigation superficial lumps of masses. Okay, lumps और मासेस क्या होता है, जो FNAC होती है, fine needle aspiration cytology होती है, उसे बेसिकली डायग्नोज करने के लिए एक प्रोसीजर को यूज़ किया जाता है। किसके इन्वेस्टिगेशन के लिए, जो लम्प्स होती हैं, जो लम्प्स बन जाती हैं स्किन की लेयर पे, ठीक है, मास बन जाता है, उसमें से क्या करते हैं, उसमें से वो सैंपल कलेक्ट करते हैं। किसके थ्रू करते हैं, फाइन नीडल के थ्रू, ठीक है। तो उस, उस कंडीशन को, उस प्रोसीजर को क्या कहा जाता है, fine needle aspiration cytology कहा जाता है। This procedure is widely used in the diagnosis of cancer. ये किसके डायग्नोज में यूज होता है, बेसिकली कैंसर के डायग्नोज में यूज होता है, क्योंकि मैलिग्नेंट कैंसर होता है, ठीक है, जिसमें ट्यूमर फॉर्म बन जाता है। ट्यूमर फॉर्म में बहुत सारे सेल्स इकट्ठे हो जाते हैं जिसको डिफाइन किया जाता है। In this procedure a needle is inserted into the mass. जो मास और लंप स्किन के ऊपर बन गया है उसमें क्या करते हैं, एक नीडल को इंसर्ट किया जाता है, ठीक है, जहां पर लिक्विड फॉर्म होता है। And small amount of tissue is taken out of examination of cells under a microscope. और उसमें से सेल्स का बहुत, अ, बहुत ही कम सैंपल लिया जाता है और उसके अंदर माइक्रोस्कोप के अंदर staining करके हम क्या करते हैं, उसको फोकस करते हैं और देखते हैं कि सेल्स में कोई कैंसरस सेल तो नहीं है या फिर कोई ऐसा, अ, जो सेल है जो उसको हार्म कर रहा है, ठीक है। क्या है हमारे एडवांटेजेस के अंदर, FNAC is an OPD procedure So no phosphotoluene is required. क्या है हमारा FNAC, fine needle aspiration cytology एक ओपीडी प्रोसीजर है, ठीक है। There is a no need to give an anaesthesia to the patient. अगर कोई पेशेंट आपके पास आता है अपना FNAC करवाने के लिए तो उसको किसी भी एनेस्थीसिया का नीड नहीं होता, आप डायरेक्ट उसमें नीडल एंटर करते हैं, इंजेक्ट करते हैं, क्योंकि मांस और लंप में पता नहीं चल पाता कि पेशेंट को जो नीडल लग रहा है वो उसको फील नहीं कर पाता, ठीक है। The procedure is safe, painless and takes less time. Okay, जो ये प्रोसीजर होता है वो बहुत ही कम समय लेता है, बहुत ही सेफ होता है और पेनलेस होता है, क्योंकि इतना ज़्यादा लंप बन जाता है, इतना ज़्यादा मांस बन जाता है, जब उसमें नीडल को इंजेक्ट किया जाता है तो पेशेंट को महसूस ही नहीं होता कि उसको कोई नीडल लगी है, ठीक है। और जो fine needle aspiration cytology के लिए नीडल यूज होती है, multiple attempts for collection of specimen is possible. Okay, multiple मतलब आप एक से दो बार उसमें specimen कलेक्शन के लिए आप नीडल को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है, that is possible. Result are obtain within one to two two days. Okay, जब सैंपल कलेक्ट करेंगे पेशेंट से उसके दो, एक से दो दिन बाद ही रिजल्ट को उसे दे सकते हैं। It is a low cost procedure, ये बहुत ही लो कॉस्ट प्रोसीजर है। ये तो हमारे एडवांटेजेस हो गए। अब हम पढ़ेंगे डिसएडवांटेज क्या क्या हो सकते हैं fine needle aspiration cytology के अंदर। Only a small populations of cells are collected by using needle from the site. अब हम जब सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो बहुत ही कम अमाउंट सैंपल कलेक्ट करेंगे नीडल के अंदर और उसे एग्जामिन करेंगे, हम ज़्यादा एरिया ऑब्टेन नहीं करेंगे, ठीक है। Inadequate sample result in a false diagnosis. अगर हम एडिक्वेट सैंपल लेते हैं, बहुत ही कम सैंपल लेते हैं, तो उसमें फॉल्स डायग्नोसिस आने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। ये हो गए disadvantages. Specimen, specimen are collected from the enlarged thyroid lumps node, breast masses, salivary gland, palpable abdominal masses, lungs, liver etcetera. जहाँ पर भी लम्स बन रहे हैं, गॉट बन रहा है या फिर किसी ग्लैंड में, सलाइवरी ग्लैंड में कहीं ब्रेस्ट मासेस बन रहे हैं, वहाँ से क्या करते हैं हम FNAC sample collect करते हैं, specimen वहाँ से कलेक्ट किया जाता है। अब पढ़-, पढ़ते हैं फ्रेंड्स इसका प्रोसीजर क्या है, बेसिकली FNAC का प्रोसीजर क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट आता है हमारा मटेरियल रिक्वायर, रिक्वायर्ड। अब कौन-कौन से मटेरियल रिक्वायर्ड्स होते हैं FNAC के अंदर। सो फर्स्ट आता है हमारा needle. Fine needles from 20 to 25 gauge are used for routine efficiency. 21 gauge needle is used, 24 to 25 gauge needle use are used in children. Okay, जब बच्चों का सैंपल लिया जाता है मासेस का, लम्प्स का, तो 24 to 25 gauge needle use होती है, जो नॉर्मल ही कलेक्शन के लिए यूज होता है, ठीक है।
Syringes, syringes is the ten to twenty M L capacity are used. Okay, इतना सैंपल लेते नहीं है, लेकिन फिर भी हम ten to twenty M L वाली कैपेसिटी वाली सिरिंजेस यूज़ करते हैं FNAC के अंदर। ग्लास स्लाइड्स, ग्लास स्लाइड्स क्या होता है, four to six level glass slide लेते हैं। जब भी FNAC करते हैं हम तो उस कंडीशन में क्या करते हैं, हम five to six glass slides ले लेते हैं और उस पर स्मेयर बनाते हैं, ठीक है। जैसे ही आपने कलेक्ट किया सैंपल, वैसे ही आपको डायरेक्टली स्मेयर बनानी है, उसे फिक्स करना है, स्टेन करना है, माइक्रोस्कोप में एग्जामिन करना है। ये काम आपको कुछ मिनटों में ही फिनिश करना है, ठीक है। फिक्सेटिव, अ कॉपलिन जार, एक कॉपलिन जार होता है containing 95% ethyl alcohol. Ethyl alcohol से हम क्या करते हैं, स्लाइड को फिक्स करते हैं। अब आता है हमारा method of aspiration. Method of aspiration क्या है, एस्पिरेट करना, ठीक है, उसका प्रोसीजर क्या है, मेथड क्या है। The patient is asked to lie down in a position expose the target area. Okay, जो पेशेंट होगा जहां पर उसकी लम्प्स होगी उस एरिया, उस उसे वहां पर लिटा देंगे, लाई कर देंगे, लिटा देंगे, ठीक है। The target of the area through the palpate the first option is selected. वहां पर हम क्या करेंगे, एक एरिया सिलेक्ट करेंगे जहां पर हमें पंचर करना है, एस्पिरेट करना है, और फिर क्या करेंगे हम उसे स्किन से, अल्कोहल से, अल्कोहल पैड से उसे क्लीन करेंगे उस एरिया को जहाँ से हमें कलेक्शन करना है, बिकॉज कोई भी कंटामिनेशन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर बाहर की कोई कंटामिनेशन उसमें चली गई टिश्यू सेल्स में तो हमें पता नहीं चल पाएगा कि कंटामिनेशन अंदर क्या है क्या नहीं है, कौन सी बैक्टीरिया है, क्या ग्रोथ हुई है, ठीक है। The mass is a fixed hemmed, doctor wearing gloves. जो भी FNAC कर रहा है उस टाइम पे, सो प्लीज़ अपने पास ग्लव्स ज़रूर पहने। अगर आपने ग्लव्स नहीं पहना है तो उससे खतरा हो सकता है, क्योंकि FNAC का जो सैंपल होता है वो बहुत ही सेफ्टी के साथ लिया जाता है, ठीक है। और फिर क्या करते हैं, उसे जो हमारा एक एरिया है, टारगेट एरिया होता है, वहाँ पर क्या करते हैं, नीडल को इंसर्ट करते हैं, ठीक है। और उस एरिया को वहाँ पर मूव करते हैं डिफरेंट डायरेक्शन में। मतलब जैसे यहाँ ये कोई, ये हाथ है, यहाँ पर लम्स बना हुआ है, मान लीजिए सपोज कीजिए यहाँ पे लम्स बना हुआ है, तो नीडल को आप यहाँ इंजेक्ट किया तो वो इस तरह से घुमाते हैं नीडल को, ठीक है। नीडल को ऐसे ही अंदर अंदर इंसर्ट किया जाता है और सैंपल कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। एस्पिरेशन इज कंप्लीटेड, ओके, जब हमने एस्पिरेट कर दिया, when the aspirated material becomes visible at the knob of the needle. अब जो नीडल की नोब होती है, आपने नीडल तो देखी होगी, नीडल कुछ इस तरह की होती है, ठीक है।
ये नीडल हो गई, ठीक है। नीडल की नोब, ये जो नोब होती है, यहाँ पर आप, आपको दिख गया कि सैंपल आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, withdraw the needle to apply pressure to the site of the puncture from two to three minute in order to stop bleeding. Okay, यहाँ पर क्या करेंगे, विड्रॉ करेंगे नीडल को, अप्लाई करेंगे प्रेशर थोड़ा अप्लाई करेंगे और जिस साइड पे पंचर किया है उस पर क्या करेंगे, ब्लीडिंग को स्टॉप करेंगे, ठीक है। The aspirated material is put at one end of the slide. Okay, जो मटेरियल हमने एस्पिरेट करके निकाला है, नीडल को एस्पिरेट करके जो मटेरियल हमने उस लंप से निकाला है, उसे हम क्या करेंगे, ग्लास स्लाइड पे रखते जाएंगे। ग्लास साइड स्लाइड की जो सबसे, जो सबसे, एक जो इसका एक हिस्सा है यहाँ पर रखेंगे और स्लाइडर से स्प्रेड करेंगे, ठीक है, स्लाइडर से स्प्रेड कर देंगे, ठीक है। फ्रेंड्स, अब हमारा स्मीयर प्रिपरेशन। स्मीयर प्रिपरेशन के अंदर बेसिकली हम करते क्या है, the aspirated material on the slide inspected with naked eye. जो एस्पिरेटेड मटेरियल है उसे हम ग्लास स्लाइड के ऊपर रखेंगे और semi solid particle is aspirated as the crust by applying gentle pressure with the glass slide. Okay, अगर कोई सॉलिड मटेरियल आ गया है उस सैंपल में, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, उसे क्रश करेंगे। किससे, with the help of glass slide. जो स्लाइड आप स्प्रेडर की तरह यूज़ कर रहे हैं उससे आप उसको क्रश करेंगे और उससे staining, उससे अच्छे से स्मेयर प्रिपेयर करेंगे। Make smear one four to five glass slide. चार से पाँच ग्लास स्लाइड बनाएंगे और इमीडिएटली पुट करेंगे फिक्सेटिव के अंदर। फिक्सेटिव, फिक्सेटिव क्या यूज़ करेंगे हम, इथाइल अल्कोहल यूज़ करेंगे, ठीक है, इथाइल अल्कोहल। फ्रेंड्स, अब हमारा staining. This smear can be stain by H and E stain और पैप staining. बेसिकली हम इसमें क्या करते हैं, एच एंड ई स्टेन करते हैं और पैप staining करते हैं, which gives good nuclear details. The smear can also be stained with the Leishman stain by Grunwald Giemsa M G G. The stain gives good cytoplasmic details. Okay, जो ये स्टेन्स हैं ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती हैं साइटोप्लाज्म के अंदर। आप कोई भी सेल्स इजीली देख सकते हैं, आप इसमें जो सेल्स देखना चाहें आप देख सकते हैं, ठीक है। कैंसरस सेल देखना चाहें, नॉर्मल सेल देखना चाहें, आप सारे सेल्स इसमें देख सकते हैं। पैप स्मीयर भी कर सकते हैं, एच एंड डी स्टेन भी कर सकते हैं। Friends, H and D stain मैंने आपको बता रखा है वीडियोस में, अगर आपको इसकी वीडियोस देखें डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाइए और आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और FNAC एक बहुत अच्छा चैप्टर है, इसे अभी और पढ़िएगा, ये बोरिंग नहीं है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आप इसे प्रैक्टिकली करते हैं तो ये और इंटरेस्टिंग हो जाता है। मैं आपको थ्योरेटिकली बता रही हूँ क्योंकि थ्योरेटिकली भी आपको पता होना चाहिए कि इसके अंदर बेसिकली होता क्या है fine needle aspiration cytology के अंदर। फ्रेंड्स, अब हमारा ये लास्ट टॉपिक बचता है FNAC के अंदर, कि कॉम्प्लिकेशंस और हजार्ड्स क्या होते हैं FNAC के अंदर। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया, उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज और उसके definition पढ़ लिया हमने, उसका प्रोसीजर पढ़ लिया क्या क्या होता है। अब हम पढ़ेंगे कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या आती हैं इसमें और हजार्ड्स क्या क्या होते हैं fine needle aspiration cytology के अंदर। FNAC technique has only few complications, बहुत ही फ्यू कॉम्प्लिकेशंस है fine needle aspiration cytology के अंदर, ठीक है। हेमेटोमास, हेमेटोमास बेसिकली होता क्या है friends, bleeding from the puncture site and hematomas formation at the hematoma, not hematomas, that is hematoma. Hematoma क्या होता है, bleeding from the puncture site, the hematoma formation are the commonest complication of FNAC procedure. Procedure pressure for 2 to 3 minutes should be applied on the puncture site, reduce these complications. अगर FNAC करते समय कहीं पर हेमाटोमा हो रहा है जहाँ पर ब्लीडिंग क्या हो रही है, क्लॉट हो रही है, तो उस केस में क्या करेंगे, वहाँ पर कॉटन लेंगे और उसे प्रेशराइज करेंगे, ठीक है। अगर आप कलेक्शन करते हैं, ब्लड कलेक्शन करते हैं, किसी पेशेंट के नीडल ज़्यादा अंदर इंजेक्ट हो जाती है, इंजेक्ट हो जाती है, तो उस केस में क्या होता है, हेमाटोमा होने के चांसेस होते हैं। अगर पेशेंट को हेमाटोमा हो रहा है, स्वेलिंग आ रही है, तो आप उन्हें कहिए कि वो कॉटन से थोड़ी देर के लिए वो प्रेशराइज करके रखे, इससे क्या होता है, हेमाटोमा वहीं पर फिनिश हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। Infection very rare but transrectal aspiration is case of parasites result in bacterial infection. Okay, अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से ही लम्स और मास बन रहे हैं, तो इस केस में क्या होता है, इन्फेक्शन फैलने के चांसेस बहुत ही बढ़ जाते हैं, बट ये बहुत रेयर केसेस होती हैं। फ्रेंड्स, अब हमारा लास्ट टॉपिक बचा है preparation of FNAC. FNAC की जो प्रिपरेशन है, fine needle aspiration cytology की जो प्रिपरेशन है, वो किस तरह से करते हैं, क्यों करते हैं, हम ये देख पढ़ना पढ़ना है, ठीक है। FNAC is generally a safe procedure but precaution should be taken under certain condition. Okay, क्या होगा कि अगर FNAC हम कर रहे हैं तो ये बहुत ही सेफ प्रोसीजर है अगर आप प्रिकॉशंस के साथ करते हैं। अगर आप बहुत ही जल्दबाजी में कोई काम कर रहे हैं तो वो गलत हो सकता है। बाई चांस आपने ग्लव्स नहीं पहने हैं, उसको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन था तो आपको भी वो इन्फेक्शन हो सकता है। सो, इसमें precautions is a must. Okay, so bleeding disorder, in the case of bleeding disorder like haemophilic pressure but must be applied to the puncture site for more than the 5 minutes. Okay, जो पंचर साइट है वहाँ पर क्या करेंगे, जब हीमोफिलिक कंडीशन होगी उस केस में भी प्रेशराइज करके रखना है 4 टू 5 मिनट्स के लिए। The liver disorder, P T S T, Estimation is done before aspiration from the liver. अगर किसी को लीवर डिसऑर्डर है, किसी पेशेंट को लीवर डिसऑर्डर हो गया है, तो पहले क्या करेंगे, उसका fine needle aspiration cytology करने से पहले उसका पीटी टेस्ट होगा, प्रोथ्रोम्बिन टाइम। प्रोथ्रोम्बिन टाइम में पता चलता है कि उसका कितना आईएनआर इंटरनेशनल नॉर्मलाइज रेट है, ठीक है, उसकी वैल्यूज़ पता चलती हैं और उसी के हिसाब से इसका क्या होता है, FNAC किया जाता है, fine needle aspiration cytology किया जाता है। In lungs disease mostly earlier patient FNAC should not be done with pulmonary hypertension. Okay, जिनका बीपी है, बीपी लो होता है, हाई होता है, उसमें क्या करते हैं, इसमें FNAC नहीं किया जाता, ठीक है। FNAC not done acute pancreatitis, जिन पेनक्रियाटिस का कोई एक्यू वो है, उसमें डिजीज़ है तो भी नहीं किया जाता, प्रोस्टेटिस है तो उसमें भी नहीं किया जाता उस केस में, ठीक है। तो FNAC जो है किस किस केस में नहीं किया जाता है, मैंने आपको वो बताया है। और बेसिकली क्या है हमारा जो FNAC fine needle aspiration cytology बहुत ही ईजी मेथड है, ये इससे अच्छा मेथड हो ही नहीं सकता अगर कोई भी कॉम्प्लिकेशंस ना हो और उसका कोई भी डिसऑर्डर ना हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज का जो हमारा FNAC चैप्टर था यहीं पे फिनिश होता है। सो, अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट हो तो आप मुझसे comment box में ज़रूर पूछ सकते हैं, और अगर आपको Histopathology से रिलेटेड और भी कोई टॉपिक पढ़ना हो तो आप मुझे comment box में लिखकर मुझे बता दीजिएगा, मैं उस पर वीडियोस बना दूँगी। सो फ्रेंड्स, आप यूँ ही हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो मैं आपको ये टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करवा दूंगी। सो बेसिकली अगर आपको ये राइटिंग अच्छी ना लग रही हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको दूसरी राइटिंग में भी नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.